अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब कर लें आपको चैनल पे टाइमली अपडेटिड वीडियोज मिलते रहेंगे अभी CCNP, CCNA और Linux के वीडियोज हम लोग continue चैनल पे अप्लोड कर रहे हैं ओके तो आज का टॉपिक DSCP सर्वर है यह एक बेसिक टॉपिक है यह वैसे तो CCNA, CCNP का टॉपिक है जो मैं स्टार्ट कर रहा हूं यह CCNP मैं स्टार्ट कर रहा हूं लेकिन जो CCNA कर रहे हैं यह Linux कर रहे हैं सभी के लिए एक बेसिक टॉपिक है क्योंकि सभी को DSCP सर्वर के बारे में अच्छे से पता होना चाहिए राइट तो स्टार्ट करते हैं लोग DSCP सर्वर राइट तो आज हम लोग जो डिसकस करेंगे वो DSCP सर्वर विद DSCP रिले एजेंट के बारे में बात करेंगे इन दोनों का क्या रोल है IP अड् क्योंकि जब भी यूजर को IP अड्रेस की रिक्वार्मेंट होती है तो उस IP अड्रेस के लिए यूजर रिक्वेस्ट किसको करेगा फाइंड आउट किसको करता है सर्च किसको करने की कोसिस करता है तो जब भी यूजर को IP अड्रेस चाहिए होते हैं तो यूजर सबसे पहले वो DSCP server को request बेचता है वो search करता है कि उसके connected network में कहीं भी DSCP server present है या नहीं इसका मतलब यह है कि DSCP server से इसको IP address मिलेगा, subnet mask information भी attach होगी साथ में, plus default gateway की information भी होगी and DNS addresses की information भी होगी इन सभी informations के साथ ये user DSCP server से सारे informations assign हो जाएंगी तो इस तरीके से सभी को पता है कि DSCP का एक basic work है ये basic सा काम है बड़ DSCP server किस तरीके से काम करता है जो user है, ये user कौन सी request बेचता है towards device DSCP क्योंकि इसके पास नहीं कोई IP address है ये cable और cable user network में connect है और उसको DSCP server को search करना है और search करने के बाद उससे IP address की request करनी है request करने के बाद फिर एक IP assign हो जाएगा आपके user को ले computer पे means host PCP आप ऐसे बोले तो देखिए मैं start करना हूँ DSCP server अगर मैं DSCP की बात करूँ layer wise तो इसको आप layer 7 प्रोटोकॉल है आपका DSCP अगर आप से question पूछा जाता है तो आप बताएंगे ये एक layer 7 प्रोटोकॉल है UDP प्रोटोकॉल यूज़ करता है और UDP का port नमबर 67 और 68 ये information आपको note down कर ले नहीं एक basic information है बढ़ पता होने जी आपको DSCP किस layer पे काम करता है UDP यूज़ करता है ये TCP यूज़ करता है और port नमबर कौन से यूज़ करता है अब ही मैं मानके चलता हूं कि आपका जो ये router है मैं network की बात कर रहा हूं तो इधर मैंने एक router connect कर लिए इस router पे DSCP server की configuration की गई ये broadband का router है जिसके तुरू internet connect कर रहा हूं बहुत सारे लोग इस तरीके से connectivity करते हैं बहुत सारे लोगों के पास broadband connections होंगे इसके साथ आपने एक switch connect कर दिया और इधर multiple users connect है अभी user के पास कोई भी IP address नहीं है तो user क्या करता है जब भी कोई IP address नहीं है तो user अपने network में DSCP server को find out करने की कोशिस करेगा तो उसके लिए user क्या करता है एक DSCP discover message भेजेगा यूजर क्या करेगा एक DSCP discover message भेजेगा suppose ये user है तो अपने network में ये DSCP discover message भेजेगा ये broadcast message होगा message type type of message क्या होगा ये broadcast होगा ये आप note down करियेगा क्योंकि ये चीज़े आपको DSCP के discover message के बारे में तो पता है बट वो broadcast और unicost है ये भी पूछा जा सकता है तो ये जो packet type है ये broadcast है और अगर DSCP server network में present है दो condition है या तो DSCP server आपको network में available होगा या फिर DSCP server network में नहीं होगा अगर DSCP server network में present है तो DSCP server से एक DSCP offer request आएगी एक message आएगा DSCP offer इस offer के साथ DSCP एक IP address की information को भी बेज़ेगा एक address offer करेगा वो address suppose DSCP ने offer किया कि 10.1.1.1.1.1.24 CIDR के साथ तो DSCP ने एक IP address offer किया 10.1.1.1.1.24 after that जब DSCP से इसके पास offer आजाएगा offer आने के बाद जो आपका client computer है जो DSCP client बनने वाला है वो एक request generate करेगा DSCP request ये इसको बेज़ेगा DSCP request में ये जो आपका client computer है ये सामने वाले DSCP से ये permission लेना चाहरा है कि मैं इस IP address को use कर सकता हूँ कि नहीं क्योंकि जब तक DSCP acknowledgement नहीं देगा तब तक ये उस IP address को use नहीं कर पाएगा It means जब DSCP request message DSCP server तक जाएगा और DSCP server से फिर एक acknowledgement आ जाएगा DSCP server से एक DSCP message आ जाएगा तो इस तरीके से अगर बात करें तो इस process को हम लोग क्या बोलते हैं इस process को हम लोग दोरा process बोलते हैं discover, offer, request and acknowledgement जो आपका discover message होगा वो broadcast होगा जब आपका DSCP से offer message आएगा ये आपका unicost message है After that जो request जाएगा DSCP request message ये आपका broadcast message होगा राइट और उसके बाद DSCP से जो acknowledgement आएगा वो आपका unicost होगा तो आपको ये सारे points भी पता होने चीए डोरा process को साथ-साथ जो message type broadcast है या unicost है इस पे भी आपको ध्यान देना है तो आपको ये पता चल गया है कि डोरा process किस तरीके से काम करता है जब भी कोई DSCP से आपका question पूछेगा जब भी DSCP में कोई query करेगा तो आपसे what is dora process इस बारे में पूछने की कोशिस करेगा discover, offer, request and acknowledgement second question अगर आप बता देते हो तो वो message type के बारे में पूछ लेगा कि broadcast की जो आपका DSCP offer message है वो unicost होगा या broadcast होगा इन points को आपने clear कर लिया अब अगर देखिए ये जो 10.1.1.1 IP offer किया था किसने DSCP नहीं तो उस condition में DSCP server पे already ये network configure किया गया होगा तो आपको कोई भी address offer करेगा नहीं जो इसके पास DSCP पे एक पूल create किया जाता है क्या create किया जाता है पूल एक range बनाई जाएगी कि 10.1.1.0-24 इस network के addresses को distribute करना है तो जो network आपने पूल में दिया हुआ है उस network की information से related उस network से related एक IP address मिस जो की host ID होगा वो यह DSCP offer message के साथ send करेगा right offer उससे related information को send करेगा assign तो finally तब होगा जब DSCP acknowledgement मिल जाएगा user को okay first condition तो यह होगा second condition है कि network में DSCP present ही नहीं और आपके computer ने DSCP request means DSCP discover message भेजा हुआ है means Microsoft की अगर हम बात करें तो Microsoft server में operating system के साथ DSCP की service inbuilt होती है तो उस condition में आप server पे भी DSCP server बना सकते हो इधर हमने router को DSCP server बना लिया Linux आप यूज़ करोगे उधर भी आप DSCP server यूज़ करोगे तो DSCP का जो working है DSCP किस तरीके से काम करता है वो सभी में same है right but configuration different different हो सकती commands different different हो सकती अलग-अलग servers पे या फिर राउट है right okay अब हम second point पे बात करने वाले थे कि DSCP is not present DSCP network में है ही नहीं और आप DSCP के request कर रहे हो right means यह जो user है इस user पे अभी कोई भी IP address नहीं है इसने एक request की DSCP discover message बेजा right यह आपका network इसने एक DSCP discover message बेजा right but discover message तो बेजा but DSCP server आपका running में नहीं था इसकी service disable थी या server configure नहीं किया गया था इस time पे DSCP discover message आएगा पर इदर से कोई भी offer reply में नहीं आएगा जब कोई भी offer reply में नहीं आएगा तो इस computer को जो IP address मिलेगा क्योंकि without IP यह computer को identify कैसे करेंगे इसलिए अगर DSCP server present नहीं भी है तब भी इस computer को क्या मिलेगा एक IP address मिलेगा वह IP address क्या होता है अपीपा रेंज का IP address होगा right automatic private IP address right automatic private IP address जो अपीपा range है यह range क्या होती है IP address के रेंज आपको पता होना चाहिए कि 169.254.0.0 से स्टार्ट करना है आपको और 169.254.255.25 ये अपीपा रेंज है अगर DACP network में present नहीं है तो आपके computer को इस range के बीच का एक IP address assign हो जाएगा अब आप कहेंगे ये जो range है ये computer में कहां से आ गई क्योंकि DACP server तो present नहीं है इट मेंस आपको ये समझना चाहिए कि computer को operating system design करते समय ये information inbuilt आपके operating system में present होती है जब कभी आपका computer DACP की request करता है उसके पास कोई भी DACP offer message receive नहीं करेगा after that आपका computer एक अपीपा रेंज के बीच का ही IP address assign कर लेगा तो कई बार आप troubleshooting इस तरीके से कर सकते हो कि आप अपने PC पे IP address चेक करते हो और आपको 169.254 range का एक IP address मिलता है इसका मतलब यह हो गया कि आपका PC से जो request है यह वाया इंटरनेट वाया router बाहर नहीं जा रही है आप ऐसे सुचिए देखिए one minute मैं describe करते हो मैं कहना यह चाह रहा था कि यह router हो गया आपका राइट और यह सुच हो गया और यह आपके PC राइट और इस router के साथ ISP भी कनेक्ट है इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर भी राइट अब आप इस चीज को समझे कि यह जो PC है इससे हमने request की IP address के लिए बट वापस इसके पास कोई भी offer message reply नहीं आया जब नहीं आया तो यह जो PC है इसको एक IP address मिल गया suppose 169.254.10.1 यह अभीपा range का IP address है इस range का ही IP address है तो यह एक IP address मिल गया बट इस IP address की help से आप अपने gateway तक तो connect नहीं हो पाओगे ना राइट इस IP address की help से आपको एक address assign हो गया वो ठीक है राइट बट आप अपने gateway तक connect नहीं हो पाओगे तो उस condition में यह होता है कभी भी अगर आपके computer को आप चेक करते हो इस पे नेट नहीं चला है नेट से connectivity नहीं हो पा रही तो आपने IP address चेक करने के लिए so IP config किया तो देखा कि जो IP address मिला है वो तो 69 169 का है इस आपको समझ जाना चाहिए कि 169 का मतलब यह है कि इसको एक अपीपा range का IP मिलने का मतलब यह हो गया कि यह अब internet access नहीं कर सकता यह internet access नहीं कर सकता तो आपको जो travel suit करना है वो इस point पे करना है कि router पे dhcp server की proper configuration की गई है या नहीं तो मैंने आपके dhcp के not reachable है उस condition में user पे कौन सा IP address assigned होगा ओके यह दोनों points clear है अब हम dhcp relay agent के बारे में बात करेंगे ठीक है dhcp relay agent start करने से पहले एक point मैं और आपको बता दूं कि एक condition ऐसी भी आ सकती है एक condition ऐसी भी आ सकती है कि already एक IP address इस पे assigned है मतलब इसी range का एक IP address 10.1.1.2 इस पे already assigned है तो उस condition में क्या होगा इस बात को भी समझने की ज़रूरत है तो कि network के अंदर जब एक already कहीं पर किसी पर static IP address assign है static का मतलब manual क्योंकि dhcp में देखो दो यह option है एक option यह है dhcp server में कि आप static IP address provide कर दो आप खुद type करके address दे दो बट आप 100, 500, 200 computers को कैसे provide 5 to 10 computers हैं तो आप static IP दे दोगे बट आपको 100, 200 या 1000 computers को IP address देना है तो उस condition में आपको dynamic IP address ही assign करने की ज़रूरत पढ़े और dynamic की बात करते हैं तो पर dhcp की बात आ जाती है और dhcp के अंदर होता क्या है कि जब भी किसी को address assign हो जाएगा तो assign होने की बात dhcp binding में वो information आ जाएगी dhcp binding में so करेगा कि किस user को कौन सा IP address assign किया जा चुका है तो उस condition में dhcp server का advantage यह हो गया कि centralized management भी हो रहा मलब एक ही जगे पे बैठके हमें पता है कि हमारे पास thousand plus computers हैं उन सभी computers के जो user है user किस user पे कौन सा IP address assign है यह सारी information आपको dhcp के साथ जो binding होई है उसमें आपको so कर जाएगी जितने भी addresses इसने release किये हुए है जितने भी addresses रिलीस पे दिये हुए है वो सारे addresses आपको with user के साथ with computer name के साथ आपको so कर जाएगी इस तरीके से centralized manage करना भी आसान हो जाता है dhcp server के case में तो मैंने बता है दो टाइप है static and dynamic इसके साथ एक पॉइंट और discuss कर रहा था कि माल लेते हैं कि suppose कि यह आपका dhcp server सोचरों यह बता देता हूं आपको बाकी पसे मैं redundancy protocol के साथ आपको इसे बताऊंगा यहाँ पे दो system है इस computer पे आपने automatic IP assign किया हो इधार एक network है 192.168.10.0.24 dhcp server पे यह configuration की गई इस network की कि आपको यह IP addresses जब भी कोई request आता है तो इस network से related IP addresses dhcp offer message के साथ आपको offer करने तो उस condition में इसके पास एक offer के साथ एक acknowledgement भी आया finally dhora process complete हो गई और इस computer को आपको 192.168.10.2 IP address एक्चली यह serial से assign करता है तो 10.1 assign हो गया लेकिन अगर 10.1 आपको gateway को मिला होगा तो फिर start कहां से करेंगे 10.2 यह हम dhcp server की जब configuration आपको बताएंगे lab का part करेंगे तो उसमें सारी चीजों को clear कर लेंगे कि अगर आप gateway assign करते हो तो gateway का IP कभी भी किसी computer को assign नहीं होगा ओके बट अब second condition क्या थी इस बात को समझें second condition यह थी कि इस computer पे already पहले से एक IP address assign था 10.support2 है 10.3 assign था और जब भी 10.3 assign था अब जब इसको मैं automatic करके request करता हूं तो इसके पास यह message आएगा कि dupli केसी हो रही network के अंदर ठीक क्या और network के अंदर network के अंदर dupli केसी हो रही ठीक तो यहां पे एक अगर इस condition ऐसी आती है तो एक concept आता है gracious arp का gracious arp का concept यह आता है कि यह एक arp request generate करेगा और arp request generate करने के बाद फिर एक dscp release message आएगा और उसके बाद में फिर dscp discover message user send करेगा तब user को वह IP address assign हो जाए तो इसके बारे में अगर हम लोग बात करें तो इसके बारे में details से जो discuss करेंगे वह redundancy protocols के साथ करेंगे जिसमें हम लोग hsrp vrrp और glbp के बारे में बात करेंगे redundant protocol के बारे में बात करेंगे ठीक है तो उस lab में मैं आपको इस point को अच्छे से describe कर दो ओके क्योंकि यह doubt आपके mind में आता है कि कई बार कि network के अंदर पहले से एक address assign है तो duplicate address दिखाता है अगर दो computer पर आप same ip दे दो तो उसमें side में notification आता है कि जो आपका address है वो duplicate address हो कर रहा है उस condition में होता क्या है कि दो में से कोई system network से बाहर हो जाता है और वो कैसे होता है इस process को हमें discuss करना है तो अभी हम लोग dhcp relay agent के बारे में बात कर ले दें तो dhcp server आपका complete हो चुका है अब dhcp relay agent की बात करता है अब इतना समझे कि dhcp server अगर आपके local network में present नहीं है dhcp server अगर आपके local network में present नहीं है किसी remote location पर रखा हुआ है किसी दूसरी जगह है आपके local line में नहीं है तो उस condition में आपको dhcp relay agent की requirement पढ़िए otherwise relay agent की कोई requirement नहीं है क्योंकि आपका dhcp जो users को IP address मिल ला है उसके लिए दो option है एक option तो यह है देखिए मैं आपको डाइगराम के थूरू बताता हूँ देखिए एक यह हो गया आपका router इस router के साथ साथ इस router से मैंने switch connect कर दिये और इस switch में मैंने multiple user connect कर दिये ओके इस router को मैंने dhcp server नहीं बनाया रइट अब dhcp server जो बनाया है वो किसी अधर router को मैंने बनाया हूँ उसके पीछे reason यह है कि यह आपका remote router है यह आपके local network के अंदर present नहीं है आप इसको इस तरीके से भी कर सकतो internet service provider भी बनाया है तो जो dhcp server है वो remote location पर यह यह dhcp server और इसका ip address है dhcp server का suppose 112.10.10.100 उस condition में बट जो user है वो यह user है इन सभी users को ip address की requirement है और ip address की requirement है बट इन सभी user का जो server है वो remote location पर है means via internet जाके connect करना पड़ेगा उस condition में इस remote location पर जो server है इस server पर जो ip address assign है वो 172.16.10.0 slash 24 right and gateway भी assign है right कि gateway क्या देना है तो मैं gateway अभी आपको बताता हूँ थोड़ा मुझे आपको describe करना पड़ेगा तो आप इस तरीके से समझे कि यह सभी users dhcp discover message बेजेंगे यूजर के पास ip address नहीं है तो user के पास एक ही option है dhcp discover message बेजना dhcp को find out करना कि dhcp network के अंदर present है या नहीं अगर dhcp network में present मिल जाता है तो मैं आपको बता चुका हूँ क्या होगा एक ip address मिल जाएगा और अगर dhcp network में present नहीं है तो क्य अब यह अब यह क्या हो रहा है इधर से एक dhcp discover message जाएगा dhcp dhcp discover message जाएगा तो जो dhcp discover message जाएगा तो message type मैं आपको बता देता हूँ यह broadcast हो ठीक है इधर भी थोड़ा सा समझने की ज़रूरत है message type में देखे difference आपको मिलेगा देखने को इधर जो dhcp discover message जा रहा है इसका जो type है वो broadcast है मैं आपको इसको बताते चलता हूँ क्योंकि यह चीज़े आपसे पूछी जा सकती है ठीक है और dhcp discover message जाने के बाद इस router पे तो dhcp configure नहीं है तो उस condition में आपने इस router को अपने जो local में router है उस router को dhcp relay agent बना दिया dhcp relay agent बना दिया देखिए agent का मतलब यह है कि उसको directly server की information पता है ठीक है अक्सर आपके तो यह इस company का agent है इसका मतलब यह हो गया कि वो उसको directly company तक reachability है direct company के बारे में information है तो आप agent की help से company तक पहुँच जाते हैं राइट वही same process यहां भी है कि इस computer को ip address ही है इसके पास local में dhcp relay agent connect है तो यह अपना dhcp discover message किसको देदेगा relay agent को अब relay agent इसका जो dhcp discover message है क्योंकि relay agent को dhcp server के बारे में पता होगा देखो agent तभी बन पाएगा जब उसको dhcp server की information होगी ना तो अब simply इस router पे एक command चलाते है आई पी helper command ठीक है ऐसे बता देता हूं कि इस router पे एक command चलाई मैंने ip helper address और 112.10.10.100 यह dhcp server का ip address है तो आप इसको ऐसे समझे कि ip helper address की command की help से मैंने इस router को यह पता चल गया कि dhcp server का ip address क्या है और जब इस router को dhcp server का ip address पता होगा फिर यह दोनों आपस में जो message exchange होंगे इन दोनों के बीच में वो unicost होंगे इसका मतलब यह जो dhcp discover message अब जाने वाला है इसके पास यह क्या है unicost message होगा right discover के बाद इधर से जो offer आने वाला है यह भी unicost होगा उसके बाद इधर से जो request जाएगा वो भी unicost होगा इस side से जो acknowledgement आएगा from dhcp server यह भी unicost होगा तो मैंने message type भी आपको बताया कि जब agent और dhcp server के बीच में message exchange हो रहे हैं तो वो सभी packets unicost होगे इस बात को आपको ध्यान रखना है चाहिए वो dhcp discover हो या फिर dhcp offer message हो या उसके बाद में request हो या फिर acknowledgement हो यह सभी के सभी unicost message होगे अब dhcp discover user की तरफ से तो broadcast message था अब वापस जब इदर से offer आएगा वो भी broadcast होगा right offer के बाद इदर से जब यह request जाएगा dhcp request वो भी broadcast होगा और उदर से जो acknowledgement आएगा यह भी broadcast होगा तो आपको समझ में बात आगई जब server और relay agent के बीच में message exchange होगे तो unicost होगे and relay agent और user के बीच में जितने भी message exchange हो वो सारे broadcast है चाहे वो user से relay agent की तरफ जा रहे हो या relay agent से user के लिए आ रहे हो वो सभी message क्या होंगे message type क्या होगा broadcast होगा के लिए अब आप एक चीज़ समझे डियसीप रिले agent को server के बारे में पता है तो हमने अपने सारे discover message या सारी information किसको बता दी एजेंट को एजेंट को server तक पता था तो एजेंट ने अपने packet को क्या कर दिया unicast क्यों क्यों क्योंकि router broadcast को support नहीं करता तो router आपके broadcast message को forward नहीं कर पाएगा उस condition में क्या बना दिया simply एक agent बना दिया जिसको server के बारे में बता दिया और उन दोनों के बीच में unicast communication हो जाएगा clear हो गई बात तो इतना सा simple काम था कि relay agent इसलिए हम लोग create करते हैं जिससे जो broadcast messages हैं वो dscp server तक जो relay agent है वो unicast में forward कर देगा क्योंकि relay agent के पास helper address के form में मैंने address बता रखा है कि dscp server कौन है network में dscp server कौन है इसकी information दे रखी okay i think आप मुझे लग रहा कि आपको relay agent के बारे में अच्छे से information मिल गई हो उसका तरीका कुछ ऐसे मैं एक company का organization का एक network बना के दिखाता हूं कि कि किस तरीके से यह relay agent काम करता है यह ऐसे कुछ काम करता है इसको आप ऐसे समझ लीजिए कि यह आपकी company का local router है और यहां पे आ users connect कर रहे है यह आपका switch one है यह switch two है यह multiple switches हो सकते है यह आप 1000 प्लस user भी हो सकते है और आपके पास जो local में router है उस router पे जो internet connection है क्या isp से connect हूं क्योंकि without internet आपका dscp server इस remote location पे है dscp server इदर remote location पे है यह dscp server यह dscp server भी isp के through connect है अपने local में इसका भी कोई एक isp है उसके साथ यह भी connect है और इस dscp server का ip है suppose 115.100.100.10 with cidr ले लो इसका suppose 30 ओके यह dscp server का ip अब इस सभी users को जो ip address मिलना है वो इस dscp server से मिलना है बट एक condition थी condition यह थी कि यहाँ पे जो users काफी है इस वज़े से multiple vlans बनाए गए के बारे में आपको पता है इसलिए मैं बता रहा हूं एक vlans 10 बनाया और एक vlans 20 कर देंगा वी lans 10 हो गया आपका hr department के लिए और 20 हो गया it के लिए suppose ठीक है अब जो hr के users है इसका network अलग होगा और it के users है इनके ip address का network अलग हो मिन्स आप ऐसा कहरो कि hr के जितने भी users है vlans 10 में जितने users है इन सभी को जो ip address assign होगा वो 192.168.1.0 network के होगे और उस condition के बाद आप कहरो कि जो vlans 20 means it department को ip addresses मिलेंगे जिस network के उसका network ID होगा 192.168.2.0 right it means यह जो dscp और local में तो dscp server present नहीं है तो सबसे पहला काम यह है कि इस dscp server को configure किया गया होगा आपके network के coding system admin ने या पि जो network admin है उन्होंने यहाँ पे दो पूल बनाया एक पूल बनाया 192.168.1.0.24 का दूसरा पूल बनाया 192.168.2.0.24 ओके यह दो पूल create कर दिया इस side ओके और अब जब भी vlans 10 के user request करेंगे तो उनको जो भी IP addresses मिलेंगे सपोज यह vlans 10 के हैं और यह vlans 20 तो vlans 10 के जितने user से सभी को IP मिलेगा 192.168.1.0 network के एक को सपोज 1.1 1.2 इस तरीके से इधर जो IP addresses मिलने चाहिए वो 192.168.2.0.24 और इस router को आपने बना दिया dscp relay agent देखिए यह lab हम लोग complete करेंगे यह lab का part है मैं आपको एक idea दे रहा हूँ इस lab को हम लोग next video के अंदर complete कर लेंगे तो dscp relay agent अब आपको पता है कि vlans 10 या 20 दोनों की information इस router पे आ जाए dscp server अगर vlans 10 से related request है तो 1.0 के network addresses distribute करेगा 2 से related है तो 20.0 के distribute करेगा actually है क्या देखिए इधर आपका single ip address अगर किसी ने इंटर्वीलन routing की है तो उसको idea होगा इस बात का जब हम इंटर्वीलन routing करते हैं तो इस physical interface vlans 10 का gateway होगा दूसरा sub interface vlans 20 का gateway होगा राइट क्योंकि इस जो interface पे ip address है यह आपका dscp server में जब आप pool configure करोगे at that time इस gateway की information भी आपको देनी होगी राइट मैंने आपको कहा था कि dscp server provide the ip address subnet mask default gateway and dns इस सभी informations को provide करता है automatically तो अगर आपको ds सभी computers पे gateway भी automatic assign कराना है तो पूल के साथ साथ आप gateway की information attach करें तो इन सारे points को हम लोग next video के अंदर इस lab को complete करेंगे और इसके बारे में details से discuss करेंगे इस वीडियो को मैं यही पर complete करता हूं thank you so much thanks for watching this video अगर आपको वीडियो अच्छे लग रहे हैं या आपको concepts बहुत अच्छे से clear हो रहे हैं तो like comment और share करना स्वेसली नभूले थैंक यू सो मुच